नमस्कार दोस्तों, वी Your Entertainer में आपका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। आज इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं शम्मी कपूर की ज़बरदस्त सुपरहिट फिल्म brahmchari के बारे में जानकारी। हम आपको बता दें, इस वीडियो की फरमाइश की थी हमारे परम सम्मानीय सब्सक्राइबर किसलय भट्टाचार्य जी ने। आइए उठाते हैं भट्टाचार्य जी की पसंदीदा फिल्म brahmchari का आनंद। फिल्म brahmchari रिलीज हुई थी 28 अप्रैल 1968 को। फिल्म के निर्माता हैं जीपी सिप्पी, निर्देशक भप्पी सोनी। फिल्म के कलाकार हैं शम्मी कपूर, मुमताज, राजश्री, प्राण, जगदीप, मनमोहन चोटी, धुमाल, जूनियर महमूद, मास्टर सचिन। फिल्म में संगीत दिया है शंकर जयकिशन ने। फिल्म के गीत संगीत को अपना स्वर दिया है मोहम्मद रफ़ी और सुमन कल्याणपुर ने। फिल्म के सुपरहिट गाने हैं दिल के झरोके में तुझको बिठाकर, मैं गाऊं तू सो जा, आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर जुबान पर, सबको मालूम है और सबको खबर हो गई है, चक्के पे चक्का, चक्के पे गाड़ी। फिल्म का गीत संगीत उस वक्त जबरदस्त सुपरहिट हुआ था। साल 1968 में आंखें, नील कमल, पड़ोसन, शिकार, सरस्वती चंद्र, दो कलियां, मेरे हमदम मेरे दोस्त, ब्रह्मचारी, हसीना मान जाएगी, दुनिया, झुक गया आसमान, इज्जत, साधु और शैतान जैसी फिल्में रिलीज हुई थी। कमाई के मामले में साल 1968 में नंबर वन पर थी धर्मेंद्र की फिल्म आंखें। आंखें ने कमाई की थी तीन करोड़ पच्चीस लाख की। नंबर दो पर रही थी विश्वजीत माला सिन्हा की फिल्म दो कलियां। फिल्म ने कमाई की थी दो करोड़ रुपए की। फिल्म सुपरहिट रही थी। जबकि नंबर तीन पर थी राजकुमार मनोज कुमार की सुपरहिट फिल्म नीलकमल। फिल्म ने कमाए थे एक करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए। एक करोड़ पच्चीस लाख की कमाई के साथ फिल्म brahmchari 1968 में सातवें नंबर पर थी। बात करते हैं फिल्म की कहानी के बारे में। फिल्म की कहानी एक यतीम यानी अनाथ शम्मी कपूर, जिसे लोग ब्रह्मचारी के नाम से जानते हैं, ब्रह्मचारी को अपने अनाथ होने से दूसरे अनाथ और यतीम बच्चों के दुखों का एहसास होता है और वह अपनी फोटोग्राफी की कमाई से अनाथ और यतीम बच्चों का पालनहार बन जाता है, उनको सहारा देता है। परंतु बच्चों के पालन पोषण करने में उसकी फोटोग्राफी की कमाई कम पड़ जाती है और उन अनाथ बेसहारा बच्चों की खातिर उससे अपना घर तक गिरवी रखना पड़ता है। लोग उसे समझाते हैं कि क्यों वह उन बच्चों के चक्कर में अपने जीवन को बर्बाद कर रहा है, परंतु बच्चों से दिली लगाव के चलते वह अपने दिल की सुनता है। छोटे छोटे बच्चों को वह माता पिता की तरह प्यार मोहब्बत देता है। बच्चे भी अपनापन पाकर उसे ही सब कुछ समझने लगते हैं। उसके साथ बच्चों के खान पान की व्यवस्था करने का काम करता है चोटी, यानी मोहन चोटी। बच्चों में जूनियर महमूद अपनी अदाओं से दर्शकों को हंसाने का काम करता है। एक दिन जब ब्रह्मचारी अच्छी फोटो की तलाश में समुद्र के किनारे जाता है तो वहाँ सुसाइड करती लड़की शीतल चौधरी यानी राजश्री को बचाता है और उसे अनाथालय पर ले आता है। शीतल की कहानी सुनने के बाद वह उसकी मदद करने के लिए तैयार हो जाता है, परंतु ब्रह्मचारी शीतल के सामने एक शर्त रखता है कि वह उसकी शादी उसके मंगेतर रवि यानी प्राण से करवा देगा, परंतु शादी के बाद वह मालदार रवि की दौलत से उसके कर्जे को उतारने में मदद करेगी। परिस्थितियां इस तरह की पैदा होती है कि ब्रह्मचारी चालबाज और अय्याश रवि के चुंगल में फंस जाता है और अपने अनाथ बच्चों के लिए समस्याएं पैदा कर देता है। रवि के चुंगल से वह कैसे निकल पाता है, यह तो आपको फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा।
परंतु फिल्म देखने के बाद
अनाथ बच्चों के प्रति हमदर्दी पैदा होना स्वाभाविक है
बच्चों का ब्रह्मचारी के प्रति।
और ब्रह्मचारी का बच्चों के प्रति अपनापन आज सगे रिश्तों में भी दिखाई नहीं पड़ता है। फिल्म का दमदार डायरेक्ट, कहानी, संगीत तथा शम्मी कपूर के जबरदस्त अभिनय के लिए फिल्म को जरूर देखा जा सकता है। बात करते हैं फिल्म ब्रह्मचारी के अननोन फैक्ट्स के बारे में। फैक्ट नंबर एक, फिल्म ब्रह्मचारी की कहानी शम्मी कपूर को जब सुनाई गई थी तो शम्मी कपूर ने इसके प्रोड्यूसर को कोई जवाब नहीं दिया था। तब प्रोड्यूसर ने राजेंद्र कुमार को अप्रोच किया और उन्हें साइन भी कर लिया। अनायास ही इस बात की जानकारी राजेंद्र कुमार ने शम्मी कपूर को दी कि उन्होंने फिल्म ब्रह्मचारी साइन किए। तभी शम्मी कपूर को अपनी गलती का एहसास हुआ और वो डायरेक्टर के पास पहुंचे, परंतु डायरेक्टर ने यह कहते हुए इनकार कर दिया कि राजेंद्र कुमार को साइनिंग अमाउंट दिया जा चुका है।
तब शम्मी कपूर ने राजेंद्र कुमार से रिक्वेस्ट की, परंतु राजेंद्र कुमार को भी ब्रह्मचारी की कहानी बहुत पसंद आई। इस फिल्म को करने की राजेंद्र कुमार की इच्छा प्रबल थी, लेकिन कई प्रयासों के बाद आखिर शम्मी कपूर राजेंद्र कुमार को मनाने में कामयाब हो गए। इस तरह Shammi Kapoor superhit film Brahmachari के हीरो बने। फैक्ट नंबर दो, आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर जबान पर के लिए माना जाता है कि यह गीत लता मंगेशकर द्वारा गाया गया है, परंतु यह गीत सुमन कल्याणपुर की आवाज़ में है। फैक्ट नंबर तीन, आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर जबान पर के लिए को देवानंद साहब की फिल्म जब प्यार किसी से होता के लिए रिकॉर्ड किया गया था, परंतु देव साहब ने इसे रिजेक्ट कर दिया। जब शम्मी कपूर ने सुना तो उन्हें गीत बहुत पसंद आया और उन्होंने मनमोहन देसाई की फिल्म ब्लफ मास्टर के लिए इस गीत को शंकर जयकिशन से ले लिया, परंतु मनमोहन देसाई ने इस गाने को पैसों की तंगी के चलते फिल्मांकन करने से मना कर दिया। तब शम्मी कपूर ने यह गीत जीपी सिप्पी को फिल्म ब्रह्मचारी के लिए दिया और गीत जबरदस्त हिट हुआ। फैक्ट नंबर चार, फिल्म ब्रह्मचारी की अभिनेत्री राजश्री की यह अंतिम फिल्म थी। इसके बाद राजश्री ने एक अमेरिकन से शादी कर ली और अमेरिका में सेटल हो गई। फैक्ट नंबर पाँच, अनिल कपूर की उन्नीस सौ सत्तासी में आई फिल्म मिस्टर इंडिया का कैरेक्टर फिल्म ब्रह्मचारी फिल्म से प्रेरित है, जबकि 1977 में आई ड्रीम गर्ल में हेमा मालिनी द्वारा निभाया रोल भी इसी फिल्म से प्रेरित है। फैक्ट नंबर छः, सोलहवें फिल्म फेयर अवार्ड समारोह में फिल्म ब्रह्मचारी को नौ कैटेगरी में नॉमिनेट किया गया। फिल्म ने best film, best actor Shammi Kapoor, best playback singer Mohammed Rafi, best गीतकार शैलेंद्र, बेस्ट संगीतकार Shankar Jaikishan, best story writer Sachin Bhowmik सहित छह अवार्ड जीतने में सफलता प्राप्त की। फिल्म ब्रह्मचारी के बारे में हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी? यदि वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और यदि किसी भी फिल्म के बारे में यदि आप कोई वीडियो बनवाना चाहते हैं तो हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें। हम आपकी फरमाइश पूरी करने की ज़रूर कोशिश करेंगे।